Hello people, what's up, welcome back to the channel. तो jbt counsling आपको पता है कि 21 तारीख से स्टार्ट हो जाएगी और कल से, तो इसके लिए आपको बायोडाटा फॉर्म भी भर के ले जाना पड़ेगा। काउंसलिंग आपको पता है कि धर्मशाला में ही, HpBose धर्मशाला में ही काउंसलिंग कंडक्ट कराई जाएगी, ऑफलाइन कंडक्ट कराई जाएगी काउंसलिंग। तो इसके लिए आप प्रिपेयर होंगे। 900 सीट्स जो हैं गवर्नमेंट सीट्स हैं टोटल, और 12 डाइट्स में और कुछ प्राइवेट कॉलेजेस हैं। तो आपको बायोडाटा फॉर्म जो भरना पड़ेगा, अगर आपको लगता है कि आपको कॉलेजेस, गवर्नमेंट कॉलेज में सीट मिल सकती है तो आपको गवर्नमेंट कॉलेज वाला डाइट वाला बायोडाटा फॉर्म भरना पड़ेगा। एंड अगर आपको लगता है कि मेरे मार्क्स थोड़े कम हैं तो मुझे प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेनी होगी, गवर्नमेंट में सीट नहीं मिलेगी, तो आपको प्राइवेट कॉलेजेस वाला बायोडाटा फॉर्म भरना पड़ेगा। तो आज मैं इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि आपको क्या क्या ध्यान रखना है इसको फिल करते टाइम और आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट साथ में ले जाने हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ये गवर्नमेंट कॉलेजेस वाला, गवर्नमेंट डाइट वाला बायोडाटा फॉर्म है। जिस तो सबसे पहले तो आपने जो आपका मेरिट लिस्ट में आपका सीरियल नंबर है, मेरिट लिस्ट में पहली लाइन में सीरियल नंबर होगा, कौन सा रैंक है आपका वो रैंक ही होगा, वो serial number, merit serial number वो यहाँ पे फिलअप कर देना है। उसके बाद आपके मार्क्स जो एंट्रेंस में मार्क्स आए हैं, मान लीजिए आपको 70 मार्क्स हैं तो यहाँ पे 70 भरना है। जितने भी मार्क्स हैं वो आपको यहाँ फिल करने हैं। और जैसे आपकी काउंसलिंग 21 को है तो आपको यहाँ पे डेट डालनी है। सबसे ये तो मेजर काम हो गया। इसके बाद आपका आता है कि आप कौन सी डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हो, आपकी डिस्ट्रिक्ट कौन सी है वो आपको यहाँ पे फिल कर देना है। इसके बाद आपका जो डीएलएड का रोल नंबर है एंट्रेंस का वो फिल करना है। आपकी category general S C S T O B C जो भी है एंड सब कैटेगरी वो भी आपको यहाँ पे फिल करनी है, ठीक है। इसके बाद नेम ऑफ द कैंडिडेट, आपका नाम आएगा, फादर्स नेम आएगा, आपका एड्रेस आएगा, क्रॉसपोंडेंस जो आपका एड्रेस है full address, pin code, pin code यहाँ पे आएगा एंड मोबाइल नंबर आपको जो भी यहाँ पे दिया गया है वो फिल करना है। इसके बाद जो यहाँ पे जितने भी यहाँ पे जो सर्टिफिकेट के नाम दिए गए हैं ये आपको यहाँ पे अटैच करने हैं इसके नीचे। जैसे मैट्रिक का सर्टिफिकेट है इसकी फ़ोटोकॉपी लगेगी, ट्वेल्थ की फ़ोटोकॉपी लगेगी, हिमाचली बोनाफाइड, मेन कैटेगरी अगर आपका कोई कैटेगरी है तो आपका मेन कैटेगरी सर्टिफिकेट लगेगा। अगर आप जनरल हैं तो आपको इसको ब्लैंक छोड़ दीजिए। सब कैटेगरी है अगर कोई तो वो सर्टिफिकेट लगेगा, अगर नहीं है तो ब्लैंक रहना है। और आपको ध्यान रखना है कि आपको ओरिजिनल सर्टिफिकेट्स भी सारे ले जाने हैं साथ में और उनकी फ़ोटोकॉपी भी आपको साथ में ले जानी है। इसके बाद एजुकेशनल क्वालिफिकेशन अगर जो भी है आपकी ट्वेल्थ है अगर आपकी, तो वहाँ पे इसके मार्क्स डालने हैं और इसके टोटल मार्क्स जितने में से और आपको परसेंटेज यहाँ पे डालनी है, ठीक है। इसके बाद आता है मेन काम जो है डाइट प्रेफरेंस का। आप कौन सी डाइट में अपनी प्रेफरेंस देना चाहते हैं।
तो आप यहाँ पे तीन चार डाइट्स की आप प्रेफरेंस दे सकते हो, ठीक है, जो भी आप यहाँ पे दे सकते हो। जैसे आपको मान लीजिए प्रेफरेंस कैसे देनी है आपको, तो जैसे आपको मान लीजिए आपको सबसे पहले कांगड़ा धर्मशाला वाली डाइट पे आपको प्रेफरेंस देनी है पहले, तो आप धर्मशाला के सामने आप एक लिखेंगे। उसके बाद आपको लगता है कि धर्मशाला नहीं तो हमीरपुर में भी सेकंड प्रेफरेंस रहेगी, तो आप हमीरपुर के सामने दो लिख देंगे, प्रेफरेंस नंबर टू। जैसे थर्ड आपकी प्रेफरेंस लगता है कि आपको बिलासपुर देनी है, तो आप बिलासपुर के सामने तीन लिख देंगे। तो ऐसे आपको प्रेफरेंस भरनी है, ठीक है। जैसे आपको फोर्थ लगता है कि मंडी ट्राई कर लेता हूँ, तो फोर्थ आप मंडी के सामने फोर्थ लिख देना है, ठीक है। ऐसे आपको प्रेफरेंस भरनी है, ये आप ध्यान रहें। इसके साथ यहाँ पे आपको डेट डालनी है और यहाँ पे आपके कैंडिडेट के जो सिग्नेचर होंगे, और बस यही यहीं तक आपका काम रहेगा। और उसके बाद तो ऑफिशियल वर्क है ये, ये ऑफिस वालों कैंडिडेट का है जो कमेटी के सिग्नेचर होंगे वेरिफिकेशन के टाइम पे, ठीक है। ये तो हो गया गवर्नमेंट डाइट का, जो गवर्नमेंट डाइट के लिए आपका बायोडाटा फॉर्म रहेगा। इसके बाद हम देख लेंगे प्राइवेट कॉलेजेस का कैसे फिलअप करना है आपको। तो प्राइवेट कॉलेजेस का भी ऑलमोस्ट सेम ही रहेगा, बस थोड़ा डिफरेंस ये रहेगा कि वहाँ पे कॉलेजेस जो प्राइवेट कॉलेजेस के नेम होंगे। तो जैसा मैंने पिछले बताया वैसा ही यहाँ पे फुली फिलअप करना है आपको। मेरिट सीरियल नंबर मैं आपको बताऊंगा इसके बाद कि कौन सा मेरिट सीरियल नंबर होता है, तो ये आपको वैसे ही सेम भरना है। इसके बाद जो कॉलेज प्रेफरेंस है, यहाँ पे सिर्फ कॉलेज के नेम चेंज हो रहे हैं, बाकी सारा ही सेम टू सेम है। तो जैसे रामेश्वरी टीचर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में, तो जैसे यहाँ अभिलाषी डीएलएड ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है नेर चौक मंडी। तो इनमें से जो भी आपको प्रेफरेंस आपको भरनी है वो आप यहाँ से दे सकते हो। प्राइवेट कॉलेज में तो आपका नंबर आपको मिल जाएगा, आपकी सीट मिल जाएगी। तो ऐसे आपको प्रेफरेंस देनी है। जैसे आपको लगता है कि कितने कॉलेज हैं, अट्ठाईस कॉलेज हैं पूरे, तो जैसे आपको लगता है कि मेरी पहली प्रेफरेंस जो है यहाँ रहेगी कृष्णा एजुकेशन सेंटर नेर चौक मंडी, तो आप कृष्णा के सामने एक लिख सकते हो। ओके, सिंपली ऐसे आपका प्रेफरेंस रहेगी। जैसे कृष्णा के सामने आप एक लिख दिए, अगर दूसरी प्रेफरेंस आपको लगता है कि हमीरपुर है तो हमीरपुर के सामने टू, जो भी आपकी प्रेफरेंस की होगी उसके सामने आपको काउंटिंग लिख देनी है। सिंपली आपकी प्रेफरेंस फिलअप हो जाएगी। इसके बाद आपको सिंपली सिग्नेचर करने हैं और यहाँ पे को आज जिस दिन आपकी काउंसलिंग होगी वहाँ की डेट डालनी है। अब इसके बाद ये तो हो गया पूरा प्रोसीजर। अब नीचे फ़ीस का भी यहाँ पे इन्होंने दी बताया है कि फ़ीस क्या रहेगी। जो सब्सिडाइज सीट और नॉन सब्सिडाइज सीट, अब प्राइवेट कॉलेजेस की सीट्स भी दो तरह की होती हैं, एक सब्सिडाइज होती है, एक नॉन सब्सिडाइज होती है। अब हाफ सीट सब्सिडाइज होती है और आधी सीट जो है नॉन सब्सिडाइज होती है। अब फ़र्क एन में फ़र्क सिर्फ फ़ीस का ही होता है। जो सब्सिडाइज की फ़ीस है वो सोलह हज़ार पाँच सौ रहती रहती है एक साल की, जो नॉन सब्सिडाइज होती है उनकी सत्ताईस हज़ार पाँच सौ फ़ीस रहेगी।
ठीक है। और जो एडवांस ट्यूशन फ़ीस लगती है फिफ्टी परसेंट, वो आठ हज़ार दो सौ पचास लगेगी। तो ये इनका फ़ीस का प्रोसीजर है। कुछ कैंडिडेट्स का ये डाउट रहेगा इसको कहाँ से हम डाउनलोड करें, तो बायोडाटा फॉर्म आपको एच पी बोस की ऑफिशियल वेबसाइट पे भी उपलब्ध होता है, वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हो, या इन दोनों को मैं अपने Telegram पे भी डाल दूँगा, तो आप वहाँ से भी अपने इन बायोडाटा फॉर्म्स को डाउनलोड कर सकते हो। अब कुछ कैंडिडेट का डाउट होगा कि हमें गवर्नमेंट कॉलेज में भी सीट मिल सकती है और प्राइवेट कॉलेजेस में भी सीट मिलने के चांसेस है, उनको पूरा क्लियर नहीं है कि हमें मिलेगी सीट या नहीं मिलेगी, तो वो दोनों बायोडाटा फॉर्म भी भर सकते हो, गवर्नमेंट डाइट वाले भी और प्राइवेट, दोनों बायोडाटा फॉर्म भर लीजिए, जिसमें भी आपको सीट वैकेंट मिलेगी वो आपको मिल जाएगा। ओके, अगर आपका कोई डाउट है, क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिएगा। चैनल पे नया है तो सब्सक्राइब कीजिए। And all the very best for your counselling and stay safe. Thank you.